Good morning children, Kusum ma'am की ऑनलाइन क्लास में आपका स्वागत है। प्यारे बच्चों, जैसा कि आपको पता चल ही गया होगा कि विभाग ने वार्षिक परीक्षा के लिए डेट शीट जारी कर दी है, अर्थात आपकी वार्षिक परीक्षा 27 मार्च से शुरू हो रही है और आपका जो पहला पेपर है वो English का ही होगा। सेट एग्ज़ाम की तरह ही ये परीक्षा भी अवसर ऐप पर ऑनलाइन करवाई जाएगी। कुल 30 multiple choice question पूछे जाएंगे और सभी प्रश्नों के उत्तर देना आपके लिए अनिवार्य होगा। आपकी सहायता के लिए मैंने ये वीडियो बनाई है ताकि आप इस वीडियो को देखकर सिलेबस में आने वाले सभी प्रश्नों को हल करना सीख सकें और अच्छे नंबर प्राप्त कर सकें। आज हम इस वीडियो में lesson 6 Alert Rabbit में आए हुए एमसीक्यू यानी कि multiple choice questions हल करने वाले हैं। तो देखिए बच्चों, हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, where was the village Bontlai Nok. ये गांव का नाम है बॉनतलाई नॉक। ये गांव कहाँ था ये पूछा गया है। देखो चार ऑप्शन दिए गए हैं, थाईलैंड, स्कॉटलैंड, इंग्लैंड और इंडिया। तो बच्चों बांतलाई नॉक नामक गांव थाईलैंड में है, तो ऑप्शन होगा A Thailand. Second question is who cried ma ma Alert Rabbit, यानी कि Alert Rabbit पाठ में माँ माँ कौन चिल्लाया। ऑप्शन दे रखे हैं रैबिट, गॉट यानी कि बेबी गॉट, एलिफेंट या काउ। तो देखिए ऑप्शन हमारा आएगा सी गॉट यानी कि बेबी गॉट, बकरी का बच्चा। Third question is where did the rabbit hear the news of tsunami. खरगोश ने सुनामी का की न्यूज़ यानी सुनामी का समाचार कहाँ सुना, कि सुनामी आएगी कहाँ सुना था। On TV, on radio, in animals meeting और नन। टीवी पर, रेडियो पर, एनिमल मीटिंग में या किसी में भी नहीं। इन ऊपर दिए गए तीनों ऑप्शन में किसी में नहीं। तो क्या आएगा? ऑन रेडियो। बी ऑप्शन आएगा, रेडियो पर सुना था। Fourth question is who asked everyone to stay calm after hearing tsunami news.
यह कहता है कि किसने सभी से सुनामी समाचार सुनने के बाद शांत रहने के लिए कहा? किसने कहा था सभी से कि शांत हो जाओ? बटरफ्लाई ने, आंट ने, फ्रॉग ने या रैट ने? तो इसका आंसर आएगा बच्चों बी, आंट, चींटी ने कहा था। Fifth question is what about the headman ant told to everyone? Headman ant यानी कि जो मुखिया चींटी थी, हर एक को उसने किसके बारे में बताया? किसके बारे में बताया था? Music system, sound system, warning system या नन? तो बच्चों उसने वार्निंग सिस्टम के बारे में बताया था, चेतावनी प्रणाली। उसने कहा कि जो ये सुनामी की के बारे में न्यूज़ सुनी है, ये सिर्फ वार्निंग सिस्टम था, कोई सुनामी आने वाली नहीं है। Next six question is when was this meeting organized after hearing the news of tsunami? कि सुनामी के समाचार सुनने के बाद ये मीटिंग कब ऑर्गेनाइज की गई? एक मीटिंग रखी गई थी कि सभी पशु पक्षी सभी इकट्ठा होना, मीटिंग करेंगे, तो कब की गई थी? ऑप्शन है the same day, next day, two days after, three days after. तो ये मीटिंग नेक्स्ट डे की गई थी बच्चों, अगले दिन। ऑप्शन आएगा B, next day. Seventh question is who says these lines, my kids will not go out to play by themselves in hazardous places. Hazardous means होता है खतरनाक, खतरनाक स्थानों पर। ये इसमें कहा गया है कि who says these lines, ये लाइन किसने कही कि मेरे बच्चे अकेले खतरनाक स्थानों पर खेलने बाहर नहीं जाया करेंगे। ये लाइन किसने कही थी? एलिफेंट ने कही, बटरफ्लाई ने, मदर फ्रॉग ने या गॉट ने? तो बच्चों ये मदर फ्रॉग ने कहा था, माता मेंढक, मेंढक की माता ने कहा था कि मेरे बच्चे खतरनाक स्थानों पर अकेले बाहर नहीं जाएंगे। Eighth question is who will make the map of the village? गांव का मैप किसने बनाया? किसने बनाया होगा बताओ? एलिफेंट, मदर गॉट, फ्रॉग या बटरफ्लाई? मदर गॉट ने। हाँ, तो बी ऑप्शन आएगा मदर गॉड, यानी कि माता बकरी, माता बकरी ने बनाया था। अब आगे देखिए एक बार।
क्वेश्चन है nine question, who was too old among animals? सबसे ज़्यादा बूढ़ा एनिमल्स में, जो भी जितने भी एनिमल्स थे उनमें सबसे ज़्यादा बूढ़ा कौन था? ऑक्स, हेडमैन आंट, एलिफेंट या गॉट? कौन था बच्चों? ऑक्स यानी कि बैल। ऑप्शन है ए, बैल। Tenth question is who made the list of things to do? काम को करने की वस्तुओं की लिस्ट किसने बनाई कि हमें ये काम करना है, ये करना है, अगर सुनामी आ जाए इस तरह से, तो उन कामों को, बातों को, चीज़ों को करने की लिस्ट किसने बनाई? एलिफेंट ने, हेडमैन आंट ने, गॉट ने या ऑक्स ने? किसने बनाई थी पता है? हेडमैन आंट ने बनाई थी, यानी कि मुखिया चींटी ने। तो ऑप्शन आएगा B. Next question is who heard the news of earthquake? Earthquake का न्यूज़ किसने सुना? अर्थक्वेक क्या होता है पता है? भूकंप। किसने सुना था? Mother cow, mother goat, rabbit और रैट। तो बताइए किसने? हाँ, रैबिट ने। वेरी गुड। तो इसका ऑप्शन आएगा बी, रैबिट यानी कि खरगोश ने। Twelfth question is where did the earthquake occur? भूकंप कहाँ आया था? जावा आइलैंड में, थाईलैंड में, इंग्लैंड में या नन, या कहीं नहीं। नन का मतलब होता है बच्चों कहीं भी नहीं। ऊपर जो भी ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से कोई नहीं, नन का मतलब ये होता है। तो अब देखिए कहाँ आया था पता है? जावा आइलैंड में। तो हमारा ऑप्शन आएगा A, Java island. Thirteen question is how did the rabbit make alert to all animals? Rabbit ने सभी जानवरों को कैसे अलर्ट किया? क्या किया उसने कि उनको पता चल जाए? अब रैबिट को बोलना तो आता नहीं, तो उसने क्या किया? ऑप्शन दे रखा है हूटिंग की थी, या by slow siren, blow siren, sorry slow not slow, blow siren, siren बजाकर, या बाय बीटिंग द अर्थ, धरती को पीट कर, या by running here and there, इधर उधर दौड़ कर। तो बताइए किस तरह से खरगोश ने अलर्ट किया सभी जानवरों को? Option B, by beating the earth, यानी कि धरती को पीट कर। अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, क्वेश्चन है फोर्टीन्थ। यहाँ पर इसमें कहा गया है कि what is the major cause of tsunami in island?
In Thailand. Thailand में सुनामी का मुख्य क्या कारण है? क्या कारण था बच्चों? देखिए, फ्लड है, अर्थक्वेक, डिफॉरेस्टेशन या नन। तो इसमें कारण आएगा अर्थक्वेक यानी कि भूकंप। थाईलैंड में सुनामी आने का सबसे बड़ा कारण है वहाँ पर आने वाले भूकंप। Fifteenth question is who alerted all the animals? सभी जानवरों को अलर्ट किसने किया? एलिफेंट ने, फ्रॉग ने, आंट ने या रैबिट ने? किसने किया था? रैबिट ने। शाबाश। ऑप्शन आएगा डी, रैबिट। इसी कारण तो बच्चों पाठ का नाम भी Alert Rabbit है, यानी कि चौकन्ना खरगोश, उसको Alert Rabbit कहने लग गए थे। तो बच्चों आज इस वीडियो में केवल इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको और अलग क्वेश्चन समझाने वाली हूँ नए पाठ के। तो बच्चों आपने अगर मेरे चैनल online Study Hub को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब भी कर लें और साथ में दिए बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और मेरी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। तो बच्चों फिर मिलते हैं इसी तरह से एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए बाय बच्चों।